studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं varun jauhari। आज बात करेंगे गेस्ट हाउस असॉल्ट की, guest house kand की। ये वो कांड था जिस दिन के बारे में बताते हैं कि यूपी की राजनीति का, राजनीतिक इतिहास का इसे काला दिन, काला अध्याय माना जाता है। कहा जाता है कि guest house kand के चलते ही, guest house kand के बाद ही mayawati ने, बीएसपी सुप्रीमो ने, बसपा सुप्रीमो mayawati ने साड़ी पहनना छोड़ दिया था और सूट पहनना शुरू कर दिया था। ये वो guest house kand जिसने बीएसपी, बसपा और सपा के बीच में, समाजवादी पार्टी के बीच में एक ऐसी दरार पैदा कर दी थी जिसको कभी भरा नहीं जा सका। ये वो घटना है UP politics की जिसको, जिसने पूरी यूपी की राजनीति को बदल के रख दिया था एक उस दिन में। तो अब क्या है आखिर ये guest house kand, आज आपको ये बताने वाले हैं शुरुआत से अंत तक किस तरह से शुरू हुआ और किस तरह तक ख़त्म हुआ, किस भयावह दृश्य को आप आज जानेंगे उसको, ये सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं। शुरुआत करते हैं आज का एपिसोड। साल था उन्नीस सौ तिरानवे और यूपी में चुनाव थे। इससे पहले उत्तर प्रदेश के सीएम थे कल्याण सिंह, लेकिन पिछले साल ही राम मंदिर बाबरी मस्जिद जो विवाद था वो हुआ था और पिछले साल ही उसकी वजह से बाबरी मस्जिद का जो डेमोलिशन था वो हुआ था, बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। इसको सिर्फ एक साल ही हुआ था। बीजेपी इस समय राम मंदिर की जो लहर थी उसमें काफ़ी ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही थी। बीजेपी को सत्ता से बाहर करने के लिए दो बड़ी पार्टियां उत्तर प्रदेश की उस समय की, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, बसपा और सपा ने, सपा के जो mulayam Singh Yadav थे जो उसके हेड थे, उन्होंने एक पहल की। उन्होंने ये पहल की कि बीएसपी के जो, बसपा के जो प्रमुख थे, जो सुप्रीमो थे काशीराम, काशीराम जी से यहाँ पे गठजोड़ कर लिया, उनसे अलायंस करने का प्रस्ताव रखा। दोनों पार्टियों ने हाँ गठजोड़ किया। इस समय जो उत्तराखंड था वो उत्तर प्रदेश के अंदर ही आता था, तो सीटों की जो कुल संख्या थी वो चार सौ बाईस थी। चार सौ बाईस सीटों में से चुनाव जब हुए तो मुलायम सिंह की सपा ने दो सौ छप्पन सीटों पर चुनाव लड़ा और बसपा को दी गई थी एक सौ चौंसठ सीटें। इन दोनों सीटों पर यह जो चुनाव जब रहा तो बीएसपी और सपा का जो गठबंधन था उसने जीत हासिल की, बीजेपी की हार हुई यहाँ पे। सपा ने यहाँ पे जीती थी एक सौ नौ सीटें और इसके बाद अड़सठ सीटें, सड़सठ सीटें, सिक्सटी सेवन सीट्स मिली थी बीएसपी को। टोटल एक सौ छिहत्तर सीट इन लोगों ने, दोनों के अलायंस ने यहाँ पे जीती थी। और इसके बाद सपा का भी इसमें पूरी तरह से इन्वॉल्वमेंट था, उसका भी जो बसपा थी, बसपा का पूरी तरह से इस जीत में साथ रहा था सपा के साथ में। लेकिन यहाँ पे सीएम बनाए जाते हैं mulayam Singh Yadav. mulayam Singh Yadav सीएम बने, बसपा ने सपोर्ट किया। उस समय सरकार में यहाँ पे उत्तर प्रदेश में तीन बड़े चेहरे माने जाते थे, mulayam Singh Yadav, काशीराम और mayawati। mayawati जो उस समय पार्टी सचिव हुआ करती थी, mayawati, काशीराम और mulayam Singh Yadav, ये तीन बड़े, सबसे बड़े चेहरे उत्तर प्रदेश के हुआ करते थे। सपा और बसपा ने एक अच्छा समय अपना साथ में निकाला, एक साल करीबन का जो समय अगला जो था नाइनटीन नाइंटी फोर का, एक अच्छा समय साथ में निकाला इस गठबंधन का। लेकिन ये जो गठबंधन था ये ज़्यादा दिनों तक अब चलने वाला नहीं था।
दोस्तों, एक बहुत ही ज़रूरी सूचना, एक अहम सूचना आप लोगों के लिए जो इस वीडियो को देख रहे हैं और जो यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं। अगर आप आईएएस बनना चाहते हैं, आईपीएस बनना चाहते हैं, आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, एक बार जाके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देखिएगा। सारे के सारे कोर्सेज studyiq के, जो कि यूपीएससी के इस तरह के कोर्सेज हैं, उन्हें डिज़ाइन इस तरह से किया गया है कि बहुत ही क्वालिटी स्टडी मटेरियल के साथ में, बहुत ही अच्छे भारत के फैकल्टीज़ के साथ में ये कोर्सेज आपके लिए बनाए गए हैं। और यहाँ पे किसी भी कोर्स के लिए आपके टाइम के अकॉर्डिंग उसे बनाया गया है, डिज़ाइन इस तरह से किया गया है। आप स्ट्रक्चर भली भांति समझते हैं, जानते हैं कि आपको किन स्टडी मटेरियल की ज़रूरत है और ये सब कुछ studyiq आपको प्रोवाइड कर रहा है। आपको बस एक कोड लगाना है VJLIVE, जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। इससे होगा क्या कि आपको एक बहुत ही बड़ा डिस्काउंट मिलेगा, अपनी तैयारी को मजबूत तो बनाएंगे ही, एक बड़ा डिस्काउंट भी पाएंगे। जल्दी से जाके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बार ज़रूर देखिएगा इन कोर्सेज को और इसके बाद इस कोड को लगाइएगा, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइएगा। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। हुआ कुछ इस तरह का कि साल उन्नीस सौ पंचानवे आया, डेढ़ साल करीबन इस गठबंधन को हुआ था बसपा और सपा के। उन्नीस सौ पंचानवे में उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव हुए। इन पंचायत चुनाव में सपा ने बड़ी जीत हासिल की थी, बहुत बड़ी जीत सपा को मिली थी। करीबन पचास जिलों में से तीस जिलों में सपा ने अपना परचम फहराया था, सपा यहाँ पे आई थी। नौ जिलों में भाजपा आई थी, पाँच जिलों में कांग्रेस आई थी। लेकिन मौजूदा सरकार के साथ अलायंस के बावजूद, गठजोड़ के बाद, बावजूद बसपा को इस पंचायत चुनाव में सिर्फ एक सीट मिली थी। यहीं से बताते हैं कि बसपा और सपा का जो गठबंधन था वो टूटने लगा। यहीं से बसपा के जो प्रमुख नेता थे, काशीराम थे, मायावती थी, इन्होंने ये सोचना शुरू कर दिया था कि इस अलायंस से बसपा को कोई भी प्रॉफिट नहीं है, कुछ भी इनको यहाँ से नहीं मिल रहा है। तो बताया ये जाता है कि इस बीच बसपा और बीजेपी के जो नेता थे, भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे सीन में आती है और इसके बाद में भारतीय जनता पार्टी और बीएसपी के जो नेता थे बसपा के, उनकी नज़दीकियाँ बढ़ने लगी। और ये बढ़ना कुछ इस तरह से शुरू हुई थी बातचीत के गुड़गांव में जो बसपा के सुप्रीमो थे काशीराम जी, उनके एक दोस्त हुआ करते थे, राज्यसभा सांसद थे जयंत मल्होत्रा। उन्होंने बीजेपी के अटल बिहारी वाजपेयी और आरएसएस के रज्जू भैया, जो उस समय के आरएसएस मुखिया थे, उनसे काशीराम जी की बातचीत करवाई, उनसे मीटिंग्स कराई, कई मीटिंग्स का दौर चला गुड़गांव में, दिल्ली में। इसके बाद में ये जो गठबंधन था एक तरह से, उसकी यहाँ से नींव एक तरह से रखी गई, आप ये कह सकते हैं, बसपा और बीजेपी का आने वाला जो गठबंधन था। शुरू में आडवाणी का बताया जाता है कि लालकृष्ण आडवाणी जी जो बहुत ही वरिष्ठ नेता थे बीजेपी के, वो इससे, इसके खिलाफ थे, लेकिन बाद में उनको भी मना लिया गया सिचुएशन को देखते हुए उत्तर प्रदेश में कि बसपा का साथ हमें चाहिए, बीजेपी को इस तरह की जो चीज़ लगी थी, तो उसके बाद आडवाणी जी को मना लिया जाता है। अब इस बीच इस आ, ये जो बातचीत चल रही है इन दोनों पार्टीज की, इसकी भनक लग गई सपा के हेड mulayam singh yadav जी को। mulayam singh yadav को जहाँ से इसकी भनक लगी, तो यहाँ बीएसपी और बीजेपी की जब नज़दीकियाँ एक तरफ बढ़ रही थी, mulayam singh yadav ने भी बसपा के जो विधायक थे उनको अपने खेमे में करना शुरू कर दिया।
ऐसे कई विधायक थे उस समय जो कि बड़े विधायक थे, जो कि कई और विधायकों को, अन्य विधायकों को, नेताओं को लेकर बसपा, बसपा से सपा में शामिल हुए। mulayam singh yadav भी अपनी तरफ लोगों को करने लगे थे। वहीं बसपा जो थी वो भाजपा से बातें कर रही थी, उसके साथ नज़दीकियां बढ़ाई थी। लेकिन इस बीच में काशीराम जी की तबीयत खराब होने लगती है। तबीयत उनकी खराब हुई, उन्हें गुड़गांव में ही एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनकी देखभाल यहाँ पे उनके जो दोस्त थे, जिन्होंने भाजपा के साथ में उनका गठबंधन एक तरह से उसकी बातचीत करवाई थी उनकी, वो यहाँ पे थे जयंत मल्होत्रा, वो उनकी देखभाल कर रहे थे। तो गुड़गांव में काशीराम जी को एडमिट कर दिया जाता है। 23 मई 1995 की बात बताते हैं कि ये दिन था जब mulayam singh yadav ने अस्पताल में भर्ती काशीराम जी से बात करना चाहिए, उनको फ़ोन किया, लेकिन यहाँ से काशीराम जी ने मना कर दिया। उसी रात काशीराम से भाजपा के लालजी टंडन की बातचीत हुई और इन्होंने गठबंधन की फाइनल बातचीत इसी दिन पर रात में की थी, ये बताया जाता है। मतलब इशारा साफ था, डेढ़ साल का जो गठबंधन सपा के साथ बना हुआ है उसको तोड़कर यहाँ पे भाजपा के साथ में आया जाएगा और उसके बाद यूपी में सरकार बनाई जाएगी, सरकार को गिराकर सपा की, और साथ में सीएम भी बनेंगी तो बीएसपी का सीएम बनेगा यहाँ पे। ये भी एक बड़ा पॉइंट था। गुड़गांव में काशीराम जी क्योंकि एडमिट थे, 31 मई का दिन था, कुछ ही दिन बाद 31 मई 1995 का वो दिन था जब पार्टी की जो महासचिव थी मायावती, उस समय मायावती काशीराम जी से मिलने पहुंचती हैं। उनकी तबीयत जो इतनी ज़्यादा बिगड़ी थी उसको देखकर मायावती हॉस्पिटल में ही उस कमरे में रोने लगी। काशीराम जी ने मायावती से ये कहा कि एक बात पूछी, उन्होंने पूछा कि क्या तुम उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनोगी? मायावती को लगा कि ये मजाक कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही जैसे ही काशीराम जी ने उन्हें मायावती को कुछ पत्र दिखाए तो मायावती यहाँ पे पूरी तरह से चौंक चुकी थी। उनका ये था, उस पत्र में ये था कि काशीराम जी ने बीजेपी के समर्थन के लेटर्स मायावती को यहाँ पे दिखाए थे। मतलब बसपा को पूर्ण तरह से समर्थन यहाँ पे मिल चुका था भाजपा का, और मायावती को ये पत्र दिखाकर काशीराम जी ने कह दिया था कि अब आपको मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता। काशीराम जी से बीजेपी समर्थन के पत्र सारे लेके मायावती यहाँ से दिल्ली से पहुँच जाती हैं लखनऊ। दिन था 1 जून 1995। ये उन्हीं 3-4 दिन के अंदर ये पूरा guest house kand है, इसकी आप रूपरेखा पूरी इसका किस तरह से हुआ था ये सब समझ जाएंगे। अगला ही दिन था 1 जून 1995, दिल्ली से मायावती लखनऊ पहुंचती हैं और लखनऊ में मीरा रोड पर, मीरा रोड पर एक स्टेट गेस्ट हाउस है, राज्य अतिथि गृह, उसके स्वीट नंबर 1 और स्वीट नंबर 2 में मायावती यहाँ पे रुकी हुई थी। मायावती ने यहाँ पे क्या किया कि mulayam singh yadav सरकार में, सपा सरकार में, ये जो अलायंस के साथ बनी थी बसपा और सपा के, उसमें जो 11 मंत्री थे बीएसपी के, बसपा के, उनको साथ लिया और उस समय के जो उत्तर प्रदेश के गवर्नर थे मोतीलाल वोरा, उनसे मिलने पहुंच जाती है।
तीन लेटर राज्यपाल के साथ सामने, गवर्नर के सामने, वोरा के सामने पेश किए मायावती ने। इन तीन लेटर्स में ये था कि पहले में तो ये था कि काशीराम जी ने, सुप्रीमो ने बीएसपी के, उन्हें अधिकृत किया है, उनको ये आदेश दिया है, आ, मायावती को ये पूरा अधिकार दिया है कि वो कोई भी डिसीजन पार्टी का इस समय ले सकती हैं। दूसरे में था कि मुलायम सरकार से हम अपना समर्थन वापस ले रहे हैं, इसका कारण बताए गए थे कि क्यों ले रहे हैं वापस। और तीसरे लेटर में ये था कि कांग्रेस, बीजेपी, जनता दल, कम्युनिस्ट पार्टी के करीबन दो सौ बयासी एमएलए की लिस्ट थी तीसरे लेटर में, जो कि मायावती के समर्थन कर रहे थे मायावती का, और यहाँ पे मायावती अपना सरकार बनाने का तीसरे लेटर में दावा कर रही थी। मोतीलाल वोरा ने, गवर्नर ने उत्तर प्रदेश के, एक दिन का समय मांगा और एक दिन का समय लेके इस फैसले को यहाँ पे टाल दिया जाता है। अब ये दिन था, आप याद रखिएगा, एक जून का। सेम इसी दिन एक जून को 1995 में ही उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री उस समय के थे mulayam singh yadav, वो अपने कैबिनेट के जितने मंत्री थे उनके साथ में और जो समाजवादी पार्टी के जो कई और भी नेता थे पूरे स्टेट के उत्तर प्रदेश के, उनके साथ एक सभा ले रहे थे। उस सभा में सडनली वहाँ पे मुख्यमंत्री कार्यालय में जब ये सभा चल रही थी तो उस समय के एक बहुत ही वरिष्ठ, बहुत ही प्रभावशाली आईएएस ऑफिसर जो उस समय मुख्यमंत्री कार्यालय में पदस्थ थे, जो वहाँ पे थे, नाम था पीएल पूनिया। पीएल पूनिया यहाँ पे सडनली इस सभा में पहुंच जाते हैं और mulayam singh yadav के कान में उन्होंने कुछ बात कही। इसके बाद बताया जाता है कि mulayam singh yadav का व्यवहार जो था वो इस बातचीत के बाद में अचानक से बदल गया। उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं को सडनली एक लाइन में ये कहा कि आप लोग चुनाव के लिए तैयार रहिएगा, और उसके बाद उन्होंने सभा समाप्त कर दी। बताते हैं कि पूनिया ने mulayam singh yadav को ये बताया था यहाँ पे आके कि बहुजन समाज पार्टी बसपा जो है वो गठबंधन सरकार को यहाँ पे ख़त्म कर रही है। ये उन्होंने यहाँ पे फाइनल उस एक जून के दिन पे mulayam singh yadav को बता दिया था। अब mulayam singh yadav को जब ये पता चला तो वो गुस्से में थे। दल बदल विरोधी कानून के चलते उनको अभी सपा में और भी ज़्यादा विधायकों की ज़रूरत थी बसपा से लाने के लिए, तो ये भी चीज़ यहाँ पे सामने थी। इसके लिए बताया जाता है कि किसी भी उस समय पार्टी के लिए एक बहुत ही कठिन सिचुएशन थी और यहाँ पे साम दाम दंड भेद इस तरह के सूत्र का पूरी तरह से यहाँ पे इसके बाद यूज़ किया गया। अगला दिन आता है दो जून उन्नीस सौ पंचानवे का। इस दिन को, यही वो दिन है जिसे काला दिन कहा जाता है उत्तर प्रदेश की राजनीति का। किस तरह से ये सब हुआ था ये समझिए। दो जून उन्नीस सौ पंचानवे का दिन आता है। मीरा स्थित, मीरा जो रोड है उस पे जो स्टेट गेस्ट हाउस है वहाँ पे मायावती रुकी हुई थी। ओवरऑल सिनेरियो कुछ इस तरह का था कि बीएसपी ने एक दिन पहले ही mulayam singh yadav सरकार से अपना समर्थन वापस लेने के लिए बसपा और सपा का जो गठबंधन था उसको तोड़कर अपना समर्थन वापस लेने के लिए यहाँ पे मायावती एक तरह से तैयार थी। उन्होंने अपना आ, पेश कर दिया था यहाँ पे सारे लेटर्स राज्यपाल वोरा के सामने। इसके बाद मायावती तैयार थी सत्ता में बैठने के लिए। बीमारी से जूझ रहे काशीराम थे, उनसे लगातार संपर्क में थी। गुड़गांव में वो थे क्योंकि उनको हर एक पल की वहाँ पे खबर दे रही थी।
उत्तर प्रदेश के जो राज्यपाल थे उनके पास में लेटर्स पहुंच चुके थे। बीजेपी, कांग्रेस, जनता दल के समर्थन के साथ में एक नई सरकार मायावती जो बनाने वाली थी अलायंस के साथ में उसका। और दिल्ली में हॉस्पिटल में काशीराम जो थे यहाँ पे, उन्होंने एक दिन पहले ही मायावती को पूरे समर्थन के जो बीजेपी के लेटर्स थे वो दे दिए थे और ये सुनिश्चित किया था, ये कहा था कि तुम्हें मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो इस तरह का पूरा ये सिनेरियो था। अब इस दिन मायावती जब इस मीरा रोड स्थित स्टेट गेस्ट हाउस में थी तो यहाँ पे स्टेट गेस्ट हाउस के कॉमन हॉल में बसपा के जो विधायक थे और जो नेता थे उनकी बैठक ले रही थी। बैठक लेती हैं, इसके बाद बैठक जब खत्म होती है तो कुछ ही विधायक इस तरह के बचे थे जो कुछ चुनिंदा विधायक थे उनके, जिनको लेकर वो मायावती जो थी अपने स्वीट नंबर वन में यहाँ पे पहुंच जाती हैं, उस रूम में चली गई। बाकी विधायक जो थे वो उस समय कॉमन हॉल में ही बैठे हुए थे, जाने की तैयारी कर रहे थे। शाम के करीबन चार से पाँच बजे के बीच की ये बात बताई जाती है। करीबन जिस तरह के आरोप लगे हैं और जिस तरह की बातें सामने आई थी बाद में, वो ये था कि करीबन इस बीच में दो सौ सपा के पार्टी के नेता, विधायक कई सारे सामने। तो ये बताया जाता है कि इस तरह के कई सारे विधायक, कार्यकर्ता, कई बाहुबली उनमें शामिल थे, बाहुबली नेता उनमें थे, जिनमें से कहते हैं कि एक अतीक अहमद भी थे, अतीक अहमद भी इसमें था। इन लोगों ने गेस्ट हाउस पर धावा बोल दिया और पल भर में ये जो माहौल था गेस्ट हाउस का वो पूरा गर्म माहौल हो गया। एक, एक तरह से कहते हैं, बताते हैं कि कार्यकर्ता चीख पुकार मचा रहे थे, गाली गलौज कर रहे थे, अभद्र भाषा का इस्तेमाल हो रहा था वहाँ पे, और पल भर में ये जो गेस्ट हाउस था उसमें हंगामा मच जाता है। जैसे ही ये जो भीड़ थी ये उस गेस्ट हाउस में घुसी, कॉमन हॉल में जो विधायक बैठे थे उन्होंने जल्दी से जाकर मेन दरवाज़ा था जो था उसको बंद कर दिया, लेकिन भीड़ ने यहाँ से उस दरवाजे को तोड़ते हुए गेस्ट हाउस के अंदर घुसना शुरू किया। विधायकों के ऊपर बसपा के जो विधायक थे उनको लात घूसों से मारना शुरू किया, लतियाना शुरू किया। इसके बाद बताते हैं कि कम से कम पांच विधायक ऐसे थे जिनको घसीटते हुए यहाँ से गेस्ट हाउस से गाड़ियों में बिठाया जाता है। बसपा के ऐसे पांच विधायक थे जिनको गाड़ियों में बिठाया जाता है और इसके बाद मुख्यमंत्री आवास पर ले जाया जाता है। उन पांच विधायकों को यहाँ से मुलायम सिंह सरकार को समर्थन देने वाले पत्र पर दस्तखत करने के लिए यहाँ से फोर्स किया गया और वो विधायक पांचों इतने ज़्यादा डरे हुए थे कि उन्होंने कोरे कागज़ पर साइन कर दिए बिना कुछ सोचे समझे। वो इतने ज़्यादा डर गए थे इस पूरे दृश्य से कि वो बिना कुछ सोचे समझे कोरे कागज़ पर भी साइन करने को तैयार हो गए थे। तो यहाँ से उनसे साइन कराया गया। इधर गेस्ट हाउस में हालत ये थी कि विधायकों को लगातार घेरा जा रहा था और ये मायावती कहाँ पे है इस बात की बहुत ज़्यादा सारे कार्यकर्ताओं में ये था कि मायावती को ढूंढा जाए। मायावती उन लोगों को मिल नहीं रही थी। तभी इसी समय क्या हुआ कि मायावती क्योंकि सीट नंबर वन में थी और बीएसपी के विधायक ये जानते थे कि वो वहाँ पे हैं, कुछ विधायक यहाँ पे उस पूरे गेस्ट हाउस में क्या चल रहा है, किस तरह से आक्रमण हो गया, अटैक हो गया एक तरह से, तो उसकी जानकारी लेते हुए मायावती के पास पहुंचते हैं।
अंदर आने के लिए आखिरी जो वहाँ पे बताया जाता है कि मायावती के कमरे में जो बाकी विधायक थे वो भी छुपे आके, और आखिरी जो उनमें विधायक थे वो थे बसपा के नेता, वरिष्ठ नेता आर के चौधरी। आर के चौधरी, उनका एक सिपाही रशीद अहमद और उनके साथ में जो उनका पर्सनल एक गार्ड रहता था, सिक्योरिटी गार्ड लालचंद, उन, उन दोनों ने आर के चौधरी को यहाँ तक पहुँचाया। और इसके बाद में लालचंद ने ये कहा था कि अंदर से कमरा जो है बंद कर लीजिए क्योंकि भीड़ यहाँ पे आने वाली है। इसके साथ ही जैसे अंदर से इन लोगों ने कमरा बंद किया है, भीड़, एक सपा जो कार्यकर्ता थे उनकी भीड़ इस कमरे के बाहर आने लगी। उसके बाद में अंदर से इन लोगों ने सोफ़ा, अलमारी, बेड उस गेट के अगेंस्ट में वहाँ पे लगा दिए, जिससे कि ये जो डोर है उसको वो लोग खोल ना पाएँ, वो दरवाज़ा तोड़ ना पाएँ, क्योंकि जिस तरह से वो दरवाज़ा पीट रहे थे ऐसा लग रहा था कि दरवाज़ा टूट सकता है। तो यहाँ से गेट खोल ना पाएँ इसके लिए इन्होंने सोफ़ा, अलमारी अंदर से मायावती ने और उनके लोगों ने उस कमरे में गेट के बाहर लगा दी। लखनऊ के इस समय बताते हैं जो मौजूदा वहाँ पे जो लोग हैं, जो चश्मदीद हैं, जो बाद में आरोप लगे जिस तरह के, ये बताया जाता है कि लखनऊ के एसएसपी उस समय ओपी सिंह वहाँ पे मौजूद थे और वो वहाँ पे साइड में खड़े होकर सिगरेट पी रहे थे, सिगरेट फूक रहे थे। ये बताया जाता है कि पुलिस शासनिक जो, आ, जो स्थानीय अधिकारी थे, जो प्रशासन था, वो सब वहाँ पे एक तरह से चुपचाप ये सब कुछ देख रहे थे उस गेस्ट हाउस के अंदर मौजूद होकर। और इस गेस्ट हाउस के जो स्टाफ था वो भी कुछ नहीं कर पा रहा था, वो भी ऐसा आया था। गेस्ट हाउस की बिजली काट दी गई थी, पानी की सप्लाई काट दी गई थी, कई टेलीफोन लाइंस को बंद कर दिया गया था। तो इस तरह का एक दृश्य वहाँ पे बना दिया गया था। इस बात की खबर जब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पहुँचने लगी, जब यूपी के, यूपी बीजेपी के पास ये सर, जो खबर थी वो पहुँची, तो इसके बाद पुलिस फोर्स को भेजने का एक्शन लिया गया। उसके बाद पुलिस फोर्स को भेजा गया, डीएम को पहुँचने के संदेश मिले कि डीएस को, डीएम को, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पहुँचने का आदेश मिला। इस दौरान बताते हैं कि गेस्ट हाउस में जो स्थिति थी, कई सारे ऐसे ऑफिसर्स थे जिन्होंने अपनी, क्योंकि सीएम की तरफ से एक तरह से आदेश है और वहाँ पे जो भी चीज़ें चल रही हैं उसकी, लेकिन यहाँ पे कई ऐसे ऑफिसर्स थे, दो ऐसे ऑफिसर थे जिन्होंने क्या किया कि अपनी जान पर खेलकर अपना जो कर्तव्य था उसको पूरा किया, उसको निभाया। ये दोनों ऑफिसर थे हजरतगंज के एसएचओ विजय भूषण और वीआईपी एसएचओ सुभाष सिंह बघेल। इन दोनों ने यहाँ पे बाकी सिपाहियों के साथ में जो आक्रमण करते, एक तरह से जो भीड़ थी उसको काबू करने की कोशिश की। और उसके बाद मायावती के जो जिस रूम में वो थी, उस पूरे गलियारे में, उस पूरी जो कॉरिडोर वो था, वहाँ पे ये लोग एक चेन बनाकर खड़े हो गए पुलिस ऑफिसर्स की, जो अपने जो सिपाही थे उनके साथ में, ये दोनों पुलिस ऑफिसर। इस बीच में जो भीड़ थी वो इस तरह से गंदी गंदी गालियाँ दे रही थी, जाति सूचक गालियाँ दे रही थी। ये कह रही थी कि मायावती को घसीट कर यहाँ से बाहर निकालेंगे, इस तरह की धमकियाँ दे रहे थे वो लोग जोर जोर से चिल्लाकर। थोड़ी देर में यहाँ पे डीएम पहुँचते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पहुँचते हैं, बताते हैं एसपी राजीव रंजन के साथ में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जब यहाँ पे पहुँचे तो इन लोगों ने उस भीड़ को काबू करने की पूरी पूरी कोशिश की। उस भीड़ को गेस्ट हाउस के अंदर से बाहर निकाल दिया और बाहर से जो और जो लोग थे उनको बाहर ही सीमित रखा।
इस बीच में समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता थे, जो उनके लोग थे, उन पर लाठीचार्ज करने का आदेश दे दिया डीएम ने। जब लाठीचार्ज करने का आदेश समाजवादी पार्टी के विधायकों पर, कार्यकर्ताओं पर हुआ, तो इसके साथ में इस स्थिति को नियंत्रण में लाया जा सका। बताते हैं मायावती के कमरे में के बाहर वो जो डीएम थे उस समय वो उसके बाद खुद से डटे रहे और जब तक ये पूरा खतरा टल नहीं गया तब तक वो वहाँ पे मौजूद रहे। सपा की तरफ से ऐसा जो आरोप लगे हैं वो ये हैं कि सपा की तरफ से विधानसभा सदस्यों के खिलाफ, कार्यकर्ताओं के खिलाफ डीएम को ये सख्त संदेश थे कि आप कुछ भी इस तरह की कोई उन पे कार्रवाई नहीं करेंगे, ये चेतावनी मिली हुई थी। लेकिन इसको अनसुना करके यहाँ पे इस फैसले पर वो डटे रहे डीएम। और इसके साथ में यहाँ पे एक और चीज़ जो हुई थी वो आपको बता दें कि इसी बीच में फर्रुखाबाद के जो एमएलए जो वहाँ से चुन के आते थे, बीजेपी के एमएलए, नाम था ब्रह्मदत्त द्विवेदी। ब्रह्मदत्त द्विवेदी एक बहुत ही दबंग नेता, एक बाहुबली अच्छे खासे नेता माने जाते थे बीजेपी के, फर्रुखाबाद से चुन के आते थे। Guest house kand के दिन, इसी दिन पे 2 जून के दिन 1995, वो पास की एक बिल्डिंग में वहाँ से गुजर रहे थे या वहाँ पे ठहरे हुए थे, इस तरह की बातचीत बताई जाती है। ये जानकर कि गेस्ट हाउस में क्या चल रहा है वो तुरंत वहाँ पे पहुँचते हैं और क्योंकि संघ से ताल्लुक़ रखते थे, आरएसएस से ताल्लुक़ रखते थे, सेवक थे, संघ के सेवक थे ब्रह्मदत्त द्विवेदी, तो वहाँ पे अपनी लाठी चलाना वो खूब जानते थे अच्छे से, भली बात ही। तो उन्होंने वहाँ पे एक लाठी ली और लाठी से उन्होंने जितने भी जो आ, भीड़ थी उसको वहाँ पे हटाना शुरू किया। कई बार उन्होंने लाठियाँ चलाई, उसके बाद भीड़ को यहाँ से हटाया। अब क्योंकि राज्यपाल का, गवर्नर का यहाँ पे गवर्नर कार्यालय से, केंद्र सरकार से, भाजपा के वरिष्ठ नेताओं से ये आदेश मिल चुका था कि भाई जल्दी से जल्दी यहाँ रक्षा बल पहुँचाया जाए, डिफेंस फोर्सेस को यहाँ पे पुलिस को पहुँचाया जाए और इसके बाद पूरी स्थिति को नियंत्रण में लाया जाए। और ऐसा ही हुआ। यहाँ पे फोर्सेज आती हैं, उसके बाद स्थिति को कंट्रोल में लाया जाता है। मायावती और उनके जो पार्टी विधायक जो कि स्वीट नंबर वन और स्वीट नंबर टू में बहुत देर से बंद थे, करीबन दो तीन घंटे ये पूरा ये जो अंदर इन लोगों को बंद रहना पड़ा है। तो यहाँ से वो इतने ज़्यादा डर चुके थे कि कई बार स्थिति नियंत्रण में लाने के बाद भी खुद डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने उनसे कहा कि अब स्थिति नियंत्रण में आप लोग बाहर आ जाइए। फ़ोन करके अंदर बताया गया कि आप लोग बाहर आ सकते हैं, यहाँ पे अब सब कुछ अंडर कंट्रोल है। लेकिन लोग इतने ज़्यादा डर चुके थे, मायावती खुद इतनी ज़्यादा भयभीत हो चुकी थी कि वो लोग बाहर आने में भी दस बार सोच रहे थे। इसके बाद फाइनली जब ये दरवाज़ा खुला, मायावती को बाहर निकाला गया। बीजेपी के एमएलए जो ब्रह्मदत्त द्विवेदी थे, द्विवेदी ने जिन्होंने लाठी चलाकर लोगों से लोहा लिया था, जो लाठी से लड़े थे लोगों से, उनको खदेड़ा था, वो मायावती से मिले। घटना के बाद उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी को फ़ोन किया और अटल बिहारी वाजपेयी के आदेश पर, उनके सलाह पर मायावती को गवर्नर ऑफिस में ले, ले जाया जाता है, गवर्नर हाउस ले गए, वहाँ पे पहुँचाया गया, सेफली उनको वहाँ पे रखा गया। यही वजह थी कि जिस दिन ये जो ब्रह्मदत्त द्विवेदी बीजेपी के एक नेता थे, उन्होंने बीएसपी की सुप्रीमो मायावती को इस तरह से बचाया था और यही एक वजह थी, बताते हैं कि मायावती उन्हें अपना बड़ा भाई मानती थी। इसके बाद मायावती उन्होंने अपना उनको बड़ा भाई माना है और कभी भी उनकी सीट से अपना कोई भी उम्मीदवार कभी खड़ा नहीं किया।
तो इसके बाद हुआ क्या कि जब मायावती को यहाँ से निकाल लिया गया सेफली, करीबन दो तीन घंटे तक ये पूरा जो एक तरह से अटैक था ये चला। यहाँ पे रेस्क्यू किया गया मायावती को। मायावती यहाँ से सुरक्षित बच गई उस दिन, लेकिन इसकी ये जो अपनी ड्यूटी निभाते हुए जो सज़ा मिली वो उस डीएम को मिली जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे। रात के ग्यारह बजे उसी दिन उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, उनका तबादला तबादला कर दिया जाता है। अगले दिन तीन जून का जब दिन आता है, तीन जून नाइनटीन नाइन्टी फाइव, मायावती ने समर्थन वापसी का एक लेटर राज्यपाल को दिया। राज्यपाल ने समर्थन वापसी का लेटर स्वीकार किया। बीजेपी के साथ मिलकर मायावती ने, बसपा ने यहाँ पे अपनी सरकार बनाई और मायावती ने यहाँ पे मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। मायावती यहाँ पे सीएम बनती हैं और सीएम बनते ही ये आप देख रहे हैं कि तीन दिन के अंदर अंदर ये पूरा प्रोसेस हो चुका है कि पहले सीएम mulayam singh yadav थे और एक दिन के बाद एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि सडनली सीएम बनती है मायावती। मायावती यहाँ सीएम बनती है और पहला आदेश उन्होंने दिया कि guest house kand की जांच कराई जाए, उसके लिए एक कमेटी बनाई जाए। एक सीनियर आईएएस ऑफिसर, एक बहुत ही वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर रमेश चंद्रा को यहाँ पे इस कमेटी का हेड बनाया जाता है। उनकी कमेटी बनाई गई चंद्रा कमेटी, और कमेटी ने अपनी चंद्रा कमेटी ने नवासी पेज की, 89 पेजेस की एक रिपोर्ट पेश की, जिसमें उन्होंने mulayam singh yadav समेत चौहत्तर लोगों को जिम्मेदार बताया था और कहा था कि ये जो प्लान था ये पहले से बना लिया गया था, इसमें लखनऊ से कई ऑफिसर्स थे, उनको आ, उनको ट्रांसफ़र किया गया था। तो इस तरह के इसमें बातें बताई गई। मायावती ब्रह्मदत्त द्विवेदी को, बीजेपी के वो जो एमएलए थे जिनने उनको बचाया था वहाँ पे आके, फोर्सेस के जो पुलिस के साथ में, पुलिस के जवानों ने बचाया, ऑफिसर्स ने बचाया, लेकिन ब्रह्मदत्त द्विवेदी का भी बड़ा उसमें रोल था, तो वो उनको अपना भाई मानती थी। लेकिन एक कद्दावर नेता थे, बताते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे आगे जाकर, इस तरह की चीज़ें बातें कही जाती थी नाइनटीन नाइन्टी फाइव में उनके लिए, ब्रह्मदत्त द्विवेदी के बारे में। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि दो साल बाद ही नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, दो साल बाद ही उनके घर के बाहर ब्रह्मदत्त द्विवेदी और उनके गनर की गोली मारकर यहाँ पे हत्या कर दी जाती है। बताया जाता है कि मायावती बहुत ज़्यादा रोई थी जब वहीं थी उनके घर पे इसके बाद, और इसके बाद जब उनकी वाइफ जो है ब्रह्मदत्त द्विवेदी की, जब वो भी अपनी सीट से खड़ी होती थी तो मायावती ने कभी वहाँ पे अपना उम्मीदवार नहीं उतारा। तो ये चीज़ें भी सामने बताई जाती हैं। इस पूरे guest house kand का कंक्लूजन ये है कि मायावती का हमेशा से कहना ये रहा कि ये उन्हें मारने का प्रयास था उस दिन दो जून उन्नीस सौ पंचानवे को ये उन्हें मारने का प्रयास था। लेकिन mulayam singh yadav एक बहुत ही वरिष्ठ नेता, सपा के लीडर, उस समय के हेड, वो ये कहते आए थे हमेशा, वो उनका हमेशा ये कहना था कि हमारे जो कार्यकर्ता थे वो सिर्फ वहाँ पे नारे लगा रहे थे, उल्टा हमारे कार्यकर्ताओं को बसपा के कार्यकर्ताओं ने मारा है। कई कार्यकर्ता ऐसे थे जो उनके पास खून से लथपथ हालत में पहुँचे थे।
जो भी रहा हो उस दिन, लेकिन ये किस तरह से पूरा एक दिन था 2 जून उन्नीस सौ पंचानवे का, ये वो दिन बन के दर्ज हुआ है उत्तर प्रदेश की राजनीति में, जिसे काला दिन कहा जाता है, उत्तर प्रदेश की राजनीति का एक काला अध्याय कहा जाता है। तो दोस्तों ये था आज का एपिसोड guest house kand के ऊपर। उम्मीद है आपको पूरी तरह से ये जो guest house kand है, जिसके बारे में आपने कई बार इसका नाम सुना होगा लेकिन नहीं पता होगा कि ये किस तरह से हुआ था, क्या चीज़ें इसमें हुई थी, ये सब अब कुछ आज आपको पता चल गया होगा। ऐसे ही और भी वीडियोज़ आपके लिए हम लेकर आते रहेंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे यूपीएससी सीएसई के कई सारे कोर्सेज के लिंक मिल जाएंगे। आपको बखूबी पता है अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं कि आपको किन चीज़ों की आवश्यकता है, और वो चीज़ें पूरी तरह से आपको studyiq यहाँ पे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइजेज में प्रोवाइड कर रहा है। एक बार जाके ज़रूर देखिएगा इन सारी डिटेल्स को कोर्सेज़ की, आपके अकॉर्डिंगली कोर्सेज बनाए गए हैं। और यहाँ पे जाके आपको क्या करना है, VJLIVE ये कोड लगाना है, ये आपका कोड है। यहाँ पे आपको इसको लगाने से बहुत ही बड़ा डिस्काउंट मिलता है, अपनी तैयारी को मजबूत बनाते हैं। मिलेंगे अगले, अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।